Positive atheism Hindi channel प्रेक्षकों को स्वागत। आज के एपिसोड में सरस्वती गोरा जी के बारे में एक नास्तिक कार्यकर्ता ने क्या कहा, इस विषय के बारे में बताऊंगी। चेतना का दूसरा नाम है सरस्वती गोरा। 1980 दिसंबर 28 को मैं हैदराबाद विजयवाड़ा बस में हूँ। नरसपुर से हैदराबाद जाते समय रेलवे स्टेशन के बिना मुझे उस समय के विजयवाड़ा के बारे में कुछ नहीं मालूम। कभी गया तक तो नहीं। सवेरे शायद 10 या 11 मई हैदराबाद बस चढ़ी हूँ। रात के 7 बजे विजयवाड़ा में उतरी। वहाँ से पटमटा जाने के लिए ना जाने कैसा जाना है और कौन सा चढ़ना है मुझे मालूम नहीं। मैं अकेले ही डरती डरती इधर उधर घूमकर इनसे उनसे पूछकर किसी तरह पटमटा जाने वाली बस पर चढ़ी हूँ। थोड़ी बंदर रोड पर बस चल रही है। मुझे भयानक डर होने लग गया कि कहीं पटमटा से बस आगे तो ना चल जाए। तब तक कंडक्टर से 10 बार तक बोल चुकी हूँ। कंडक्टर ने छोड़कर कहा कि कोई डरने की और घबराने की बात नहीं भाई, पटमटा आने के बाद बोल दूंगा। आंखें पटमटा सेंटर आ ही गया। कंडक्टर ने जोर से चिल्लाया कि सेंटर आ गया। हाय आ गया। मैं अपनी छोटी सी बैंक लेकर बस उतरी। दूर से नास्तिक केंद्र का बोर्ड दिखाई पड़ा। उसको देखते ही मुझे बहुत खुश हुई। धीरे धीरे चलता है नास्तिक केंद्र में गई। तब तक मुझ में जो डर और घबराहट थी पूरा गायब हो गया। नास्तिक केंद्र में फतेह ही मुझे पहले पहल दिखाई दी सरस्वती गोरा जी। तब उसकी उम्र 68 साल की है। कितना ही आनंद और उल्लास से अतिथियों का स्वागत कर रही हैं। उसके बाजू में ही लवणम जी। मेरे लिए एक झोपड़ी का प्रबंध किया गया। मेरा बैग में उसमें रखकर अपने जैसे गांव में स्वतंत्र बिचड़ते हैं वैसे ही स्वतंत्रता से मैं भोजनशाला की ओर गई। सरस्वती गोरा स्वयं सबको परोस रही हैं। सबसे प्रेम पूर्वक व्यवहार करती और सबसे मिलजुल कर बात करती थी। तब तक तो मैं उनके बारे में नहीं जानती थी। गोरा जी पत्नी के रूप में ही मुझे परिचित हैं। गोरा जी की किताबें पढ़कर महीना अस्तित्व की ओर आकर्षित हुई। तब से लेकर अब तक मैं नास्तिक नारी ही हूँ। 1980 दिसंबर 26 से 31 तक नास्तिक केंद्र में अंतर्राष्ट्रीय नास्तिक सभाएं चलाई। उन शब्दों में भाग लेने में विजयवाड़ा गई। नास्तिक केंद्र जो जिसका काम है वही स्वयं करना पड़ता है।
अपने अपने कपड़े स्वयं धोना चाहिए। सरस्वती गोरा जी के नेतृत्व में नास्तिक केंद्र में अनुशासन का पालन ठीक तरह से होता था। उनकी शुरुआत करने वाली सरस्वती गोरा ही हैं। नास्तिक आंदोलन के बारे में उन्होंने भाषण दिया। पहली बार पाँच दिन नास्तिक केंद्र में ठहरी मैं बता चुकी हूँ ना, अपना अपना काम स्वयं करना चाहिए। प्रतिनिधि के रूप में जाकर सब लोग सब काम करते थे। ऐसे काम बांधने समय में ही मेरी जीवन साथी मुझे मिला। उत्तर चाहिए छोटा सा स्नेह रूप धारण कर दिया। वही होम और अंधविश्वासों का खंडन करते हुए नास्तिक केंद्र में कई कार्यक्रम होते रहते थे। उन पांच दिनों में ऐसा कई कार्यक्रमों का आयोजन किया। उन सभी कार्यक्रमों में सरस्वती गोरा बड़े उल्लास और उत्साह के साथ भाग लेती थी। जय इंसान का नारा हमेशा उनके जबान में रहती थी। आगे के अंगारों पर कोई भी चल सकते हैं, धैर्यवान और उत्साही अपना नाम दे सकते हैं। जब वाहनों से यह निमंत्रण मिला तब मैंने अपना नाम लिखवा दिया। सरस्वती गोरा और हेमलता मेरी बड़ी प्रशंसा की। उत्साह उमड़ती हुई उम्र, नई भावनाएं और नया आचरण के लिए दौड़ने वाला मन सरस्वती गोरा ने मुझे हाथ से शेयर कर प्रोत्साहित किया। पूर्णित इसमें आग के अंगों रूम पर चली पर न जले। अपने आचरण के द्वारा मैं समझ गई कि इसमें कोई महिमा तो नहीं है। इस तरह सरस्वती द्वारा मेरे जीवन पर और मेरे नास्तिक आचरण पर अपना प्रभाव दिखाया। जब सरस्वती गोरा की उम्र 10 साल की है तभी गोरा जी से उसका विवाह हुआ। गोरा जी के सानिध्य में वह नास्तिक नारी बन चुकी। हिंदू धर्म के चिन्ह बिंदी लगाना और मंगलसूत्र उसने निकाल दिया। नास्तिक केंद्र में कोई नारी माथे पर बिंदी नहीं लगाती, शादी के चिकने नहीं रखती। मैं किसी एक दिन माथे पर बिंदी नहीं लगाई। काले स्टिकर एक सुंदरी सीखने के रूप में ही रखती थी। गोरा और सरस्वती जी के नौ संतान थे। स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेने के कारण सरस्वती द्वारा अपने बड़े बेटा का नाम लवणम दंडी सत्याग्रह के समय जन्म लेने के कारण बड़ी बेटे का नाम लवणम के नाम रखे। उसी तरह विजयम, समरम, ग्राम, मारू, सकला, रश्मि और नियंता के नाम अपने संतान के लिए रख दिए। नास्तिकों के आचरण से कई मुसीबतों का सामना उन्हें करना पड़ा। गोरा जी को दो बार अपनी नौकरी से निकाल दिए। बच्चों से कई कष्ट झेले। सरस्वती गोरा ने कितने हमसे उसका सामना किया। उन्होंने कई प्रयोग अपने जीवन पर किए। फोन में खास बात तो यह है कि सूर्य ग्रहण के समय में गर्भवती स्त्री या बाहर घूमना मना है। उस नियम का उल्लंघन करना सरस्वती गोरा जब पहली बार गर्भवती थी तब वह कोलंबो गई। उस समय चंद्र ग्रहण था। गर्भवती स्त्री या खासकर बहुत और आदि दूसरे लोग बाहर घूमना देखकर जब उसके लिए कुछ नहीं होता तो मुझे क्या बिगड़ती है, ऐसा सोचकर वह बहुत सुखी से घूमकर सूर्य ग्रहण का दर्शन किया गया। लेकिन पहली संतान मनोरमा बहुत स्वस्थ और सुंदर रूप से फायदा हुआ। उनके बाद सरस्वती गोरा ऐसे कार्यक्रम को नास्तिक केंद्र में आयोजन किया गया। 1940 में नास्तिक केंद्र की स्थापना में सरस्वती गोरा गोरा जी के साथ समान रूप से परिश्रम किया। 1975 में एक सभा में भाषण देते हुए जब सभा में ही गिरकर गोरा जी के मर जाने पर तब सरस्वती द्वारा इस घटना को बहुत धीरज के साथ सामना करना ही नहीं बल्कि नास्तिक केंद्र की सारी जिम्मेदारियां अपने कंधों पर उठा ली। नास्तिक प्रचार के लिए और स्त्री के लिए उसने कई कार्यक्रमों को अपनाया। सरस्वती गोरा स्वतंत्र सेनानी, कई बार जेल का जीवन बिताई। स्वतंत्रता के बाद भी जेल गई। 1950 में कर्नूल के ग्रामीण निरक्षर महिला ओम से चलाकर इनाम किसान आंदोलन में जेल गई। वह पांच महीने रायवेलूरू जेल में थी। सरस्वती द्वारा अत्यंत सनातन परिवार में बड़े होकर विजय की और कदम बढ़ाने वाली अभ्युदय की ओर वादी हैं। नास्तिक आंदोलन फैलाने में उसका पात्र अत्यंत प्रसिद्ध है। चौरानबे साल का संपूर्ण जीवन का महसूस कर अगस्त 19 को अपनी अंतिम सांस छोड़ दी। जय इंसान का कर जाति धर्म से भी मानवीय मूल्यों को अधिक प्राधान्य देने वाली मानवीय मूर्ति के लिए यह भूमिका श्रद्धांजलि है। अगले एपिसोड में फिर मिलेंगे। और कुछ वीडियो के लिए कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नीचे हुए घंटे के निशान पर दबाइए।
Please download Samaram multi-channel app and watch your favorite channels from your mobile. App available on Google Play Store and subscribe to the channels.